Hello students, welcome to ATP star Kota. कैसे हो बच्चों? I hope आपकी बिटसेट की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। तो बच्चों, जैसा कि यार आपको ऑलरेडी ये चीज़ पता चल चुकी होगी कि बिटसेट की जो एग्जाम की डेट्स हैं वो पोस्टपोन हो चुकी हैं। अभी मैंने दो तीन दिन पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने डेट्स आपको बताई थी कि पोस्टपोन हो सकती हैं, और जो डेट्स बच्चों मैंने आपको बताई थी कि इस एग्जाम के बीच में ये इस डेट्स के बीच में एग्जाम हो सकता है, ऑलमोस्ट वही डेट्स जो है वो आपकी यहाँ पे अभी निकल के आई हैं। तो पहले मैं आपको डेट्स के बारे में बता देता हूँ कि बच्चों बिटसेट का जो फर्स्ट अटेम्प्ट है वो सेकेंड ऑफ जुलाई से लेके नाइन्थ ऑफ जुलाई तक होने वाला है, और जो इसका सेकेंड अटेम्प्ट है वो थर्ड ऑफ अगस्त से लेके सेवन्थ ऑफ अगस्त तक जो वो होने वाला है। यानी कि जो जेईई मेन की डेट्स के साथ में इसका जो क्लैश कर रहा था, जिसकी वजह से स्टूडेंट परेशान थे, तो अब उनको बच्चों बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि थर्टीएथ ऑफ जून तक आ, सारे के सारे जो पेपर्स हैं जेईई मेन के वो कंप्लीट हो जाएंगे। तो उसके बाद में इजीली जो है वो आप बिटसेट का पेपर जो अटेम्प्ट कर सकते हो। अब काफी स्टूडेंट के मन में ये भी आ रहा होगा कि सर जब थर्टीएथ जून तक हमारे जेईई मेन के पेपर चल रहे होंगे तो फिर हमें टाइम तो मिला ही नहीं बिटसेट की तैयारी करने का। बट बच्चों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बिटसेट के पेपर की तैयारी जो आपको साइमल्टेनियसली साथ साथ में करते हुए चलना है, कैसे करना है वो मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं। तो देखो यार, यहाँ पे दो टाइप के आप में से हो सकता है कि स्टूडेंट हो। एक वो स्टूडेंट जो सिर्फ और सिर्फ बिटसेट पे ही फोकस कर रहे हैं, जिनका पूरा का पूरा टारगेट जो बिटसेट है और वो पिछले काफी महीनों से बिटसेट की तैयारी के लिए ही लगे हुए हैं। तो यार देखो, आपको तो मैं अगर सच बताऊं तो आपको कुछ ऐसा अलग करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हो सकता है कि आपका पेपर जो वो ट्वेंटी थर्ड ट्वेंटी फोर्थ जून को होने वाला था, तो वो पेपर अब थर्ड फोर्थ जुलाई के आसपास होने वाला है। तो आपको तो इसके पोस्टपोन होने से कोई बहुत ज्यादा फायदा नुकसान कुछ नहीं हुआ है। तुम्हारी तो जो प्रिपरेशन है उसके लिए ऐसा मानो कि दस एक दिन जो तुम्हें एक्स्ट्रा ही थोड़े बहुत जो मिलने वाले हैं। तो यार तुमने तो अपना जो भी एक प्लान बनाया हुआ है, जो भी एक स्ट्रेटजी आपने बनाई हुई है, उसी को आप जो वो अच्छे से फॉलो करते हुए चलें। टाइम टू टाइम बेटा मॉक टेस्ट दें और टाइम बाउंड प्रैक्टिस जो वो करते रहें। टाइम बाउंड प्रैक्टिस के लिए बच्चों आप ATP star ऐप जो है उसका यूज कर सकते हो, जहां पे आप खुद से एग्जाम के लेवल के according number of question select कर सकते हो, टाइम सेलेक्ट कर सकते हो। तो वहां से काफी अच्छा प्रिपरेशन को आपको बूस्ट जो वो मिलने वाला है। जो सेकंड कैटेगरी के स्टूडेंट है, ज्यादातर प्रॉब्लम जो वो इनको ही रहती है जो जेई की भी तैयारी करना चाहते हैं या कर रहे हैं और उसके साथ साथ में वो बिटसेट जो उसमें भी अच्छा स्कोर करना चाहते हैं। तो अब देखो बच्चों, अगर मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं तो इस टाइप के जो स्टूडेंट है जिनकी जेई की तैयारी जो बहुत अच्छी चल रही है, वो कहीं ना कहीं जो जाके मात खाते हैं वो खाते हैं बच्चा जो एडिशनल सब्जेक्ट यहाँ पे बिटसेट में रहते हैं, लॉजिकल रीजनिंग एंड इंग्लिश, इनमें जाके इनको वो काफी लाइट ले जाते हैं। बट यार आप खुद से सोच के देखो कि 90 मार्क्स का इन दोनों दोनों सब्जेक्ट्स का वेटेज है, तो आप इसको हल्के में नहीं ले सकते। और इसकी प्रिपरेशन भी ऐसा नहीं कि लास्ट के पांच दिन सात दिन में आपने कर ली, इसकी प्रिपरेशन बच्चों आपको अभी से साथ साथ में लेते हुए चलना है। अब साथ में लेते हुए कैसे चले सर? तो ये देखो सिंपल है, आप अपना जो भी रूटीन बनाओ फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के लिए, आप जेईई मेन के अकॉर्डिंग बच्चों आप अपना सिलेबस जो उसको पढ़ते रहिए, उसको रिवीजन जो वो उसका करते रहिए, क्योंकि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के लिए रिवीजन की आपको एक्स्ट्रा से बिटसैट के लिए कुछ भी और करने की जरूरत आपको नहीं है। क्या करना है बिटसैट के लिए वो मैं आपको बता देता हूं। तो आप इंग्लिश और जो लॉजिकल रीजनिंग है उसके लिए आप देखो अपना शेड्यूल बनाइए कि डेली का एक घंटा जो है वो आपको लॉजिकल रीजनिंग का देना है, उसका नेक्स्ट डे जो वो आपको इंग्लिश का देना है, उसके नेक्स्ट डे फिर से रीजनिंग, नेक्स्ट डे फिर से इंग्लिश, यानी कि डेली का डेली एक घंटा जो डेडिकेटेड बच्चों इन एक्स्ट्रा सब्जेक्ट्स के लिए जो वो आपको देना है। क्योंकि यार ऐसा मान के चलिए कि अभी भी आपके पास में जो टाइम है वो लगभग 70 डेज के आसपास का टाइम है। तो अगर आप 70 डेज का मतलब क्या हो गया कि जैसे 35 लेक्चर्स आपने इंग्लिश के कर लिए और 35 लेक्चर्स जो है वो लॉजिकल रीजनिंग के कर लिए, तो आपकी इन दोनों सब्जेक्ट्स में जो कमांड है वो काफी अच्छे से बच्चों बन जाएगी। अब डेली के डेली जैसे लॉजिकल रीजनिंग को आपने आज का दिन दिया और परसों का दिन दिया, तो आप ऐसा कर सकते हो, इसके अलावा आप ऐसा कर सकते हो कि दो दिन लगातार लॉजिकल रीजनिंग को दे दो और दो दिन इंग्लिश को। ऐसा करने से क्या होगा, जैसे एक दिन आपने लॉजिकल रीजनिंग के लेक्चर्स देख लिए और अगले दिन फिर उसी लेक्चर के क्वेश्चंस जो हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन जो हैं उसकी प्रैक्टिस कर ली। तो आपको बच्चों सिर्फ और सिर्फ ये करते हुए चलना है। और इसके अलावा आपको अल्टरनेट संडे जो भी आएंगे, अल्टरनेट संडे जो भी बच्चों आपके पास में चार पांच संडे मिल जाएंगे, अल्टरनेट संडे करोगे तो उसमें एक बिटसैट का डेडिकेटेड फुल सिलेबस का मॉक टेस्ट जो है वो जरूर अटेम्प्ट करना है। क्योंकि अगेन मैंने आपको बताया कि सिलेबस सेम है, बट बच्चों वहां पे क्वेश्चन को सोल्व करने की स्पीड जो है, एक्यूरेसी जो है वो आपको अभी से इंक्रीज करते हुए चलनी पड़ेगी। ऐसा नहीं कि डायरेक्टली आपने अभी मॉक टेस्ट नहीं दिया और आप डायरेक्टली वहां जाके मचा दोगे, नहीं बच्चों, आपको उस लेवल के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस जो वो करते हुए चलना पड़ेगा। तो आपको बस इन सब चीजों का ध्यान रखना है और अपनी तैयारी जो बच्चों अच्छे से करते हुए चलना है। अब देखो इन दोनों सब्जेक्ट का जो सबसे बढ़िया सोर्स है वो क्या है, तो यार देखो सोर्स के लिए आप बिटसैट के पीवाईक्यू जो है उनको सोल्व कर सकते हो, क्योंकि काफी सारे क्वेश्चन जो है वो वहां से भी रिपीट आपको मिलते जुलते जो है वो नजर आ जाते हैं। अदरवाइज बच्चों आप बिटसैट का जो ATP STAR का Crash course है वो भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। इसके अलावा बच्चों लॉजिकल रीजनिंग, इंग्लिश के लेक्चर्स भी आपको मिलेंगे और इससे रिलेटेड मटेरियल, रेलेवेंट मटेरियल जो है वो भी आपको मिलने वाला है। तो ये आपके लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन होने वाला है, जिसके अंदर आप मॉक टेस्ट जो है वो भी बच्चों अटेम्प्ट कर सकते हो। यानी आपकी पूरी की पूरी तैयारी जो है वो जेई के साथ साथ में आप इस बैच की हेल्प से बहुत अच्छे से इसको बच्चों कर सकते हो, क्योंकि कंसाइज इसमें लेक्चर है, थोड़े से टाइम में आपको सारी चीजें जो बहुत अच्छे ढंग से इसमें एक्सप्लेन की गई होंगी। तो बच्चों इस बैच को ज्वाइन करने के लिए मैंने लिंक जो डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हो। और इसके अलावा अगर इस बैच से रिलेटेड कोई भी आपकी क्वेरी है या कुछ और क्वेरी है तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हो या फिर इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हो। Okay students, best of luck.